हेलो बच्चों, let's read this question. The question says antibiotics resistant in microbes and pesticides resistant organisms are example of. तो देखो क्या हुआ, जब हम एक्सेस यूज़ करते हैं हर्बिसाइड्स का, पेस्टिसाइड्स का, तो उससे नो डाउट हमारे क्रॉप्स को तो फ़ायदा होता है, बट बेसिकली क्या होता है कि हम वो ऑर्गेनिज्म को रेजिस्टेंट रेजिस्टेंस बना रहे हैं, ठीक है। यानी कुछ ऑर्गेनिजम्स ऐसे होते हैं जिनमें कुछ वेरिएशंस हो जाती हैं और वो उन हर्बिसाइड्स उन पेस्टिसाइड के लिए रेजिस्टेंट हो जाते हैं, यानी अब उस हर्बिसाइड, उस पेस्टिसाइड या उस एंटीबायोटिक से उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, वो कंटिन्यूसली ग्रो करता रहेगा, ठीक है। ये एग्जाम्पल है एंथ्रोपोजेनिक एक्शन का, ठीक है। It is an example of anthropogenic action. So evolution by anthropogenic action का ये एग्जाम्पल है। हमारा जो यहाँ पे करेक्ट आंसर चला जाएगा बी चला जाएगा। केमिकल इवोल्यूशन का एग्जाम्पल नहीं है। केमिकल इवोल्यूशन बेसिकली दिया था दो साइंटिस्ट ने, ओपेरिन और हेल्डेन ने। उन्होंने ये कहा था कि जो हमारी लाइफ है वो pre existing non living organic molecule से आई है, ठीक है। पेलेंटियोलॉजिकल एविडेंसेस में हम फॉसिल को पढ़ते हैं, ठीक है, तो ये भी इनकरेक्ट हो जाएगा एंड ऑल ऑफ दीज भी इनकरेक्ट हो जाएगा। हमारा यहाँ पे करेक्ट आंसर चला जाएगा ऑप्शन बी। इसके रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन आपको ट्वेल्थ के न्यू एनसीईआरटी में पेज नंबर 116 पे मिलेगी। आई होप कि आपको क्वेश्चन अच्छे से समझ आ गया है।